प्यारे मित्रों एवं प्यारे बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे युद्ध का अर्थ एवं परिभाषा। ठीक है, अभी हम लोग पढ़ चुके थे युद्ध की अवधारणा। बच्चों एक चीज़ हम भूल गए थे आपको, जैसे कभी-कभी होता है ना, कुछ बातें अचानक ऐसे दिमाग से उतर जाती हैं कि आपको याद करते करते भी जो है याद नहीं आती। चलिए उसको हम आपको बता देते हैं युद्ध की अवधारणा में। जिस प्रकार एक मानव की मूलभूत आवश्यकताएं भोजन, वस्त्र और मकान तक सीमित होती हैं, उसी तरह एक राष्ट्र की जो मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं या जिसे हम लोग कहते हैं मार्मिक हित, ठीक है, हित <clears throat> मार्मिक हित होते हैं, उसे कहते हैं हम लोग एकता, अखंडता और संप्रभुता। बच्चों इसके पहले हमने आखिरी समय राष्ट्र युद्ध की अवधारणा के आखिरी में हमने आपको बताया था कि एकता, अखंडता, जबकि सार्वभौम संप्रभुता शब्द याद ही नहीं आ रहा था, हम बल्कि बोल दिए सार्वभौमिकता। ठीक है, चलिए, तो कहने का मतलब यही है, एक राष्ट्र की जो है मूलभूत या आवश्यकताएं या जब मार्मिक हित होते हैं कि एकता, अखंडता और संप्रभुता, अर्थात राष्ट्र हमारा एक रहे, राष्ट्र की एकता बनी रहे, अखंडित रहे अर्थात विभाजित ना हो। संप्रभुता का मतलब होता है राष्ट्र अपने अंदर और बाहर के कार्यों में पूर्ण स्वतंत्र हो, अर्थात राष्ट्र अपने बारे में अपनी नीतियों का निर्णय लेने में स्वयं सक्षम हो, ना कि किसी अन्य राष्ट्रों पर आधारित हो, ना ही किसी अन्य राष्ट्रों के प्रभाव में हो। ठीक है, उसे हम कहते हैं संप्रभुता। अर्थात राष्ट्र अपने आप में अगर स्वतंत्र हो, बिना किसी दबाव के कोई निर्णय ले, तो हम कहते हैं संप्रभुता। ठीक है, तो ये तीनों जो है मार्मिक हित कहे जाते हैं एक राष्ट्र के, एकता, अखंडता और संप्रभुता। और इसके लिए राष्ट्र जो है युद्ध की सीमा तक भी जा सकता है। ठीक है, ये प्राथमिक आवश्यकता है, इसके लिए जो है राष्ट्र युद्ध की सीमाओं तक जा सकता है, अर्थात इसके लिए हर प्रकार की कठिनाइयों का, हर प्रकार का युद्ध लड़ने के लिए राष्ट्र तैयार रहता है। ठीक है, चलिए अब हम लोग आते हैं आज का विशेष चैप्टर जो हमारा है वो है अर्थ एवं परिभाषाएं। ठीक है, चलिए इसमें युद्ध जो है संघर्ष की एक चरम स्थिति है, ये बच्चों माँ है, चरम स्थिति है, अर्थात युद्ध शांति रहित अवस्था का एक प्रकार है। युद्ध का अर्थ किन्हीं दो व्यक्तियों, दो समूहों, दो राज्यों, दो राष्ट्रों के मध्य पारस्परिक विरोध के फलस्वरूप घात प्रतिघात से लगाया जाता है। अर्थात युद्ध में कभी चाहे जो भी हो, राष्ट्रों की संख्या चाहे जितनी भी हो, लेकिन पक्ष हमेशा दो ही होंगे, अर्थात केवल दो के बीच में ही युद्ध होगा, दो पक्ष हो या दो गुट बन जाएं, कभी तीन गुट में युद्ध नहीं होगा, तीन पक्षों में युद्ध नहीं होगा। जो भी युद्ध होगा दो राष्ट्रों में या दो गुटों में या दो संगठनों में, जो भी पक्ष होंगे दो होंगे। ठीक है, अब जैसे इसमें देखा जाए तो वाल्टर मिलन ने कहा है कि समाज का कोई भी पहलू युद्ध से अछूता नहीं रह सकता। ठीक है, कहने का मतलब अगर युद्ध होता है तो समाज का हर व्यक्ति का उसमें योगदान होता है, चाहे जो भी हो। ठीक है, चलिए अगला जो है अगली परिभाषा है, अगला जो है देखा जाए तो युद्ध के बारे में क्विंसी राइट ने अपना विचार दिया है कि युद्ध मानव समाज की एक साधारण दशा है। अर्थात मानव के लिए चूँकि हर परिस्थितियों में हर समय मानव जब से पैदा हुआ है तब से लेके आज तक हर प्रकार का युद्ध लड़ता आया है। कभी ऐसा नहीं हुआ कि युद्ध समाप्त हो गया किसी ना किसी रूप में। युद्ध जो है मानव कहा जाता है ना, युद्ध मानव जीवन का सहचर है, अर्थात मानव का एक पक्का दोस्त है। जब से मनुष्य धरती पर आया युद्ध करता रहा, युद्ध करता रहा, और यूँ कहा जाए युद्ध को साथ लेकर आया तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। जैसे ह्यूगो ग्रोपियस ने कहा है कि युद्ध एक आवश्यक बुराई है। बुराई का मतलब युद्ध में होता क्या है, एक मानव ही एक दूसरे मानव की हत्याएँ करता है। एक मानव अपने प्रभाव को बनाए रखने के लिए अन्य मानवों के ऊपर अत्याचार करता है, उनको मारता है, उनसे छीनने का प्रयास करता है। अर्थात उनकी हर चीज़ों को युद्ध के द्वारा ही बनाए रखने में, युद्ध के द्वारा ही वो प्राप्त करने का प्रयास करता है। और युद्ध इसीलिए बुराई कहा गया है कि एक मानव मानवता विहीन कार्य करता है युद्ध के द्वारा। ठीक है, आगे बिल दुरांत ने क्या कहा है, युद्ध राज्य का पिता है, अर्थात युद्ध के द्वारा नए राज्य की स्थापना भी होगी, होती है, नए राज्यों का निर्माण होता है, नए राष्ट्रवंश की स्थापना होती है और पुराने राज्यों को, पुराने राजवंशों की समाप्ति भी होती है। ठीक है, चलिए परिभाषाओं में हम देख लेते हैं। क्लाजबिट्स ने क्या कहा है, युद्ध एक हिंसात्मक कार्य है जिसके द्वारा विरोधी को अपनी बात मानने के लिए बाध्य किया जाता है। अर्थात हिंसात्मक कार्य के द्वारा अपने विरोधी को अपनी बात मानने के लिए मजबूर कर दिया जाना ही युद्ध है। आगे क्लाजबिट्स ने कहा है, युद्ध अपने आप में स्वतंत्र नहीं होता बल्कि राजनीति को क्रियान्वित करने का एक साधन है, या यूँ माना जाए कि राजनीति को क्रियान्वित करने का युद्ध एक अंतिम विकल्प है। ठीक है, जोमिनी ने क्या कहा है, युद्ध एक रक्त रंजित तथा उत्तेजनात्मक नाटक है, यह किसी भी प्रकार की गणितीय क्रिया नहीं, यह नहीं बच्चों, यह है, यह किसी भी प्रकार की गणितीय क्रिया नहीं है। ठीक है, सुन त्ज़ु ने क्या कहा है, युद्ध राज्य का एक बृहत कार्य है, जीवन और मृत्यु का प्रदेश है, सुरक्षा एवं विनाश का मार्ग है, इसका अध्ययन बड़ी सतर्कता एवं परिश्रम से किया जाना चाहिए। ऐसा इन्होंने क्यों कहा? क्योंकि राज्य का बृहत कार्य है, क्योंकि राज्य का बृहत कार्य या महान कार्य है, क्योंकि थोड़ी सी गलती युद्ध में, ये पहले के युद्धों में मान लीजिए आज के समय में संयुक्त राष्ट्र संघ है, कहीं दो राष्ट्र अगर युद्धरत होते हैं तो संयुक्त राष्ट्र संघ उन दोनों राष्ट्रों के बीच शांति स्थापित करने का प्रयास करने लगता है। लेकिन सुन त्ज़ु चूंकि ईसा पूर्व एक चाइनीज विचारक हैं, वो भी ईसा पूर्व के हैं, उस समय एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्रों पर अधिकार करने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र होता था। वहाँ पर नरसंहार करना, अत्याचार करना, चाहे जो भी किया जाए उसके लिए पूर्ण रूप से स्वतंत्र होता था। इसीलिए कहा जाता है युद्ध राज्य का एक महान कार्य है, क्योंकि युद्ध के द्वारा राज्य का विनाश भी होता है और युद्ध के द्वारा राज्य की जैसे अभी हमने पढ़ा है, युद्ध के राज्य का पिता भी कहा जाता है और युद्ध के द्वारा राज्य का निर्माण भी होता है। जीवन और मृत्यु का प्रदेश है, सुरक्षा एवं विनाश का मार्ग है, क्योंकि युद्ध में पग पग पर कठिनाइयां आती हैं, हर सेकेंडों में लाशों पे लाशें गिरती जाती हैं। सुरक्षा एवं विनाश का मार्ग वही है। ठीक है, इसका अध्ययन बड़ी सतर्कता और परिश्रम से किया जाना चाहिए। क्यों किया जाना चाहिए कि युद्ध एक ऐसी अवस्था होती है जिसके बाद एक पराजित राष्ट्र उसकी कितनी बुरी कंडीशन में पहुंचा दिया जाता है, उसे इसको हम कल्पना नहीं कर सकते। कहने का मतलब एक विजयी राष्ट्र, जैसे एक दो राष्ट्रों में अगर युद्ध हो रहा है तो ये निश्चित होता है कि शाम तक एक राष्ट्र विजयी होगा और एक राष्ट्र पराजित होगा। तो विजयी राष्ट्र तो अपनी स्थिति को बनाए रखता है, हालांकि विजयी राष्ट्र को भी बहुत कुछ खोना पड़ता है उस युद्ध में, लेकिन पराजित राष्ट्र उसका तो संपूर्ण अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है, क्योंकि <clears throat> एक हफ्ता खेलता शहर शाम होते होते खंडहर में तब्दील कर दिया जाता है। विजेता सेनाएं विजेता सेनाएं वे राष्ट्र के अंदर घुसकर वहां पर आग लगा देते हैं, लूट लेते हैं संपूर्ण राज्य को, मनमाना कुकृत्य करते हैं। तो कहने का मतलब यही है, आज के समय में देखा जाए तो कहीं ना कहीं कुछ न कुछ अत्याचार बराबर होता रहा है और मानव मानव पर ही अत्याचार करता है। ठीक है, मोल्टके ने क्या कहा है? युद्ध मनुष्यों द्वारा किया जाने वाला बलपूर्वक कार्य है जिसका उद्देश्य राज्य के लक्ष्य को प्राप्त करना या बनाए रखना होता है। भाई ये तो सत्य है, राज्य का लक्ष्य अर्थात राजनीति का संचालन युद्ध के द्वारा बनाए रखना। ठीक है, क्विंसी राइट ने कहा है, युद्ध दो विभिन्न परंतु समान इकाइयों के मध्य हिंसात्मक संघर्ष है। समान इकाइयों का मतलब सेनाओं द्वारा सेनाओं से, ठीक है, मनुष्यों द्वारा मनुष्य से, ये नहीं है कि मनुष्यों द्वारा जानवरों से लड़ना है। ठीक, चलिए एफ एम ओसांका, इन्होंने क्या कहा है? युद्ध दो संगठित राजनैतिक दलों अर्थात सरकार या अन्य के बीच पारस्परिक हिंसात्मक क्रिया है। इसमें देखा जाए तो विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने समय के अनुसार अपने अपने बुद्धि से युद्ध को परिभाषित करने का प्रयास किया है। न्यू इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार क्या है? दो राष्ट्रों, शासकों, पार्टियों के मध्य हथियारों द्वारा किया जाने वाला शत्रुतापूर्ण विरोध व एक राज्य में विरोधी पार्टी के विरुद्ध अथवा एक विदेशी शक्ति के विरुद्ध सेनाओं का प्रयोग ही युद्ध कहलाता है। ठीक है, चलिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के जज रह चुके भारत के डॉक्टर नागेंद्र सिंह, इन्होंने क्या कहा है? युद्ध का उद्देश्य शत्रु का पूर्ण विनाश नहीं है, वरन उसे सशस्त्र शक्ति से परास्त करना तथा अपनी शर्तों को मनवाना है और अपना शर्तों को थोपना है। अब देखा जाए तो ये वर्तमान समय की स्थिति है। वर्तमान समय के अनुसार जो है डॉक्टर नगेंद्र सिंह ने युद्ध की परिभाषा दी है, क्योंकि आज के समय में अगर दो दो राष्ट्रों में युद्ध होता है तो युद्ध विराम भी हो जाता है, जबकि पूर्ण राष्ट्र कभी भी एक राष्ट्र दूसरे पे बहुत ज़्यादा अधिकार नहीं करने पाता, अत्याचार नहीं करने पाता, बल्कि पूर्ण विनाश नहीं करने पाता। ठीक है, हाँ, अपनी शर्तों के साथ युद्ध विराम हो जाता है। अगर विपक्षी हमारा, प्रतिद्वंदी हमारा, हमारा शत्रु राष्ट्र हमारी बातों को मान लेता है तो युद्ध वहीं पर रोक दिया जाता है, अर्थात अपनी शर्तों को हम उस पर थोप देते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। उपरोक्त परिभाषाओं को अगर ध्यान में रखा जाए तो ये कहा जा सकता है कि जब भी कोई पक्ष अपने उद्देश्यों, उद्देश्य चाहे आर्थिक हो, राजनैतिक हो, सैनिक हो, सामाजिक हो, कुछ भी हो, को अन्य शांतिपूर्ण उपायों द्वारा प्राप्त करने में असफल होता है तो वह हथियार उठाता है। ठीक, और विभिन्न राष्ट्रों के बीच, विभिन्न राष्ट्रों के बीच तनाव एवं शीत युद्ध की स्थिति को भी क्विंसी राइट ने युद्ध कहकर ही संबोधित किया है, क्योंकि वो भी एक युद्ध की स्थिति है, या जो कि सशस्त्र युद्ध नहीं है, लेकिन सशस्त्र युद्ध में कभी भी परिवर्तित हो सकता है। इसीलिए क्विंसी राइट ने इसे कहा है शीत युद्ध को neither war and neither peace, अर्थात ना तो युद्ध और ना ही शांति की स्थिति, इसे क्विंसी राइट ने शीत युद्ध को कहा है। ठीक है, इसमें अगर देखा जाए तो युद्ध के जो उद्देश्य हैं हर परिस्थितियों में हर काल में अलग अलग होते रहे हैं। जैसे जहाँ तक प्राचीन काल में एक राष्ट्र अपने विजय की कामना को लेकर, लाभ को लेकर, एक राष्ट्र पे अधिकार को लेकर, मान बढ़ाई, यश प्रतिष्ठा, इन सबको ध्यान में रखकर करता था। वही कार्य जो है बाद में मध्यकाल में, या यूँ कहा जाए कि बहुत से युद्ध ऐसे भी हुए हैं जो धन को लूटने के लिए, राज्यों पे क्या बोलते हैं, धर्म की स्थापना के लिए, अपनी सभ्यता को दूसरों पे थोपने के लिए, ऐसे भी युद्ध बहुत से हुए हैं। उदाहरण आप देख सकते हैं, इतिहास बहुत सारे युद्धों से भरा पड़ा हुआ है, जिसमें हर प्रकार के युद्धों का अलग-अलग जो है उद्देश्य रहा है। ठीक, जैसे इसमें दिया गया है आर्थिक, राजनैतिक, सैनिक, सामाजिक, तो यूँ माना जा सकता है बहुत से ऐसे भी युद्ध हुए हैं, बहुत से बाहरी आक्रमणकारी ऐसे भी हुए हैं जो मात्र धर्म की स्थापना और अन्य धर्मों का विनाश करने के लिए आए हैं। बहुत से युद्ध ऐसे भी, बहुत से आक्रमण ऐसे भी हुए हैं जो मात्र धन की लूट के उद्देश्य से किए गए हैं।
बहुत से युद्ध ऐसे भी हुए हैं जिनका उद्देश्य मात्र अपने आप को संपूर्ण विश्व में छा जाने या अपने आप को विश्व विजेता कहलाने के लिए हुए हैं। तो ऐसे बहुत सारे युद्ध हुए हैं। बाकी एक राज्य पे अधिकार करना, दूसरे की भूमि पर अधिकार करना, ये तो सामान्य सी बात है। ठीक, अपने राष्ट्र को एक धर्म की स्थापना के लिए भी बहुत सारे युद्ध हुए हैं। ठीक है, और आधुनिक युद्धों में जहाँ देखा जाए तो ज़्यादातर युद्ध आर्थिक ही हैं। इसमें आर्थिक लाभ के लिए, व्यापारिक लाभ के लिए और भी बहुत सारे कारण हैं। बहुत सी चीज़ें हैं जिसका जो कि राजनीतिक उद्देश्यों में शामिल हैं, इनके लिए युद्ध होता रहा है। ठीक है, हम उम्मीद करते हैं ये चैप्टर आपको पसंद आया होगा। ठीक है, नहीं आया होगा तो आप लोग कमेंट करेंगे। ठीक है, जैसा भी हो आप लोग बताएंगे हम। ठीक है, बाकी आप लोग पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए और खुश रहिए। कोई प्रॉब्लम आती है आप कमेंट करिएगा। ठीक है बच्चों, ओके मित्रों, ठीक।